नमस्कार बच्चों, आज हम Nav sanskritam के चैप्टर 18 छात्राणाम लक्षणानि षट् को पढ़ेंगे।
अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। फिर से फिर से।
नमस्कार बच्चों, आज हम Nav sanskritam के चैप्टर 18 छात्राणाम लक्षणानि षट् को पढ़ेंगे। पहला श्लोक देखिए। काकचेष्टा बकध्यानम स्वान निद्रा अल्पभोजनम स्वाध्याय संयम चैव, संयम चैव मतलब कि संयम चा एव संधि किया गया, इसको तोड़कर पढ़ेंगे। छात्राणाम लक्षणानि षट्। इस पाठ में बताया गया कि छात्रों के जो हैं लक्षण हैं वो छह लक्षण होते हैं। कौन-कौन से हैं वो लक्षण? काकचेष्टा मतलब कौवे सी फुर्ती, कौवे जैसी चेष्टा करना मतलब कौवे सी फुर्ती। बक ध्यानम बकुले जैसा ध्यान। स्वान निद्रा, स्वान मीन्स कुत्ता, कुत्ते सी नींद। अल्प भोजनम थोड़ा भोजन। स्वाध्याय, स्वाध्याय मीन्स अपने आप पढ़ना। संयम च एव और संयम, ये छह जो होते हैं वो छात्रों के लक्षण हैं। तो आपका अर्थ है छात्रों के छह लक्षण हैं: कौवे सी फुर्ती, बकुले सा ध्यान, कुत्ते सी नींद, थोड़ा भोजन, स्वाध्याय और संयम। दूसरा, उद्यमेन ही सिद्धयन्ति कार्याणि ना मनोरथै। उद्यमेन मीन्स परिश्रम से, सिद्धयन्ति मीन्स सिद्ध होते हैं, कार्याणि कार्य, ना मीन्स नहीं, मनोरथ मीन्स इच्छा। ना ही सुप्तस्य सिंहस्य, सुप्तस्य मीन्स सोए हुए, सिंहस्य मीन्स शेर के, प्रविशंत मीन्स होता है प्रवेश करना, मुखे मृगा, मुखे मीन्स मुख में और मृगा हिरण, मतलब परिश्रम से ही कार्य सिद्ध होते हैं। कोई भी कार्य जो है वो परिश्रम करने से होता है, मात्र मनोरथ करने से नहीं, मतलब मात्र इच्छा करने से नहीं। सोए हुए शेर के मुंह में हिरन अपने आप नहीं जाते हैं। कहने का मतलब यह है कि शेर इतना ही बलशाली होता है, लेकिन उसको भी अपने शिकार के लिए, अपने भोजन के लिए उसको शिकार करना पड़ता है। उसका जो भोजन होता है, जो कि हिरन होता है, वो चल कर अपने आप उसके मुंह में नहीं जाएगा। तो क्या अर्थ होगा इसका कि कोई भी कार्य परिश्रम करने से होता है, मात्र इच्छा करने से नहीं। सोए हुए शेर के मुंह में हिरन अपने आप नहीं जाते। अगला, अलसस्य कुतो विद्या, अविदस्य कुतो धनम, अधनस्य कुतो मित्रम, अमित्रस्य कुतः सुखम। अलसस्य कुतो विद्या, आलसी को विद्या कहाँ से। अविदस्य कुतो धनम मतलब अज्ञानी को धन कहाँ से। अधनस्य कुतो मित्र, निर्धन के मित्र नहीं होते। अमित्रस्य कुतः सुखम, और बिना मित्र के सुख नहीं होता। कहने का तात्पर्य है कि आलसी को विद्या नहीं हो सकती और अज्ञानी को धन नहीं हो सकता। निर्धन के मित्र नहीं होते और बिना मित्र के सुख नहीं होता। समये भोजनम निद्राम समये स्नानम अचरेत व्यायामम समये कुर्यात यमो भीतो भविष्यति। समये भोजनम, समय से भोजन, निद्राम समय और समय से निद्रा। स्नानम अचरेत, समय पर स्नान, व्यायामम समय और समय पर व्यायाम करने वालों के, करने वालों से यमराज भी डरेंगे। एक बार फिर से देखिए, समय पर भोजन, समय पर सोना, समय पर स्नान और समय पर व्यायाम करने वाले से यमराज भी डरेंगे। अगला क्या देखिए, पुस्तके पाठिता पाठा जीवने नैव साधिता किं भवेत् तेन पाठेन जीवने यो निरर्थका। क्या मतलब? पुस्तके पाठिता पाठा मतलब पुस्तक में पढ़े गए पाठ का जीवने नैव साधिता, यदि जीवन में आचरण नहीं किया, किं भवेत् तेन पाठेन जीवने यो निरर्थक, अगर आचरण नहीं किया जीवन में तो वैसी पढ़ाई का क्या लाभ जो जीवन में निरर्थक हो। एक बार फिर से देखिए, पुस्तक में पढ़े गए पाठ का यदि जीवन में आचरण नहीं किया तो वैसी पढ़ाई का क्या लाभ जो जीवन में निरर्थक हो। अब आखिरी का देखिए, विद्या ददाति विनयम, विद्या ददाति विनयम विनयात् याति पात्रताम पात्रत्वात् धनम आपनोति धनात् धर्म ततः सुखम। विद्या ददाति विनयम मतलब विद्या विनय देती है, विनयात् याति पात्रताम और विनय से योग्यता आती है, पात्रता मीन्स योग्यता, पात्रत्वात् धनम आपनोति, धन धनम आपनोति मतलब धन की प्राप्ति होती है, योग्यता से धन आता है यानी धन की प्राप्ति होती है, और धनात् धर्म ततः सुखम, धन से धर्म और उससे सुख होता है। ठीक है, फिर से देखिए, विद्या विनय देती है, विनय से योग्यता आती है, योग्यता से धन आता है, धन से धर्म और उससे सुख होता है। तो फटाफट आप इसको पढ़िए और इसका शब्दार्थ जो दिया है इसको शब्दार्थ को याद करने के बाद इस पाठ को पढ़िए और उसका अर्थ जो है हिंदी में डालिए। मुलाकात होगी अब आपसे मेरी अगली वीडियो में।